नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोफेशनल रिपेयर चैनल, मैं आपका अपना दोस्त संजय। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों ये 280 लीटर का हमारा सैमसंग का double door refrigerator है, टू स्टार refrigerator है और यहाँ पे इसकी सारी डिटेल्स फ्रंट पे दिया हुआ है और इसका जो टेम्परेचर कंट्रोल का पूरा पैनल है वो फ्रंट पे ही दिया। ट्वेंटी ईयर्स आपके कंप्रेसर की और वन ईयर पूरे refrigerator की वारंटी। यहाँ पे आपका पूरा control panel होता है। नीचे वाला जो पूरा सेक्शन है वो आपका refrigerator है, ऊपर वाला आपका फ्रीज़र है, वो भी कन्वर्टेबल है। और अभी कैसे ये एक एक चीज़ों को हम लोग इसके अंदर क्या है, कैसे इसको ऑपरेट करना है और कैसे इसकी लॉन्ग लाइफ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि ये वाला जो सेक्शन है आपका पूरा फ्रीज़र है, फ्रोज़न वाले आइटम आपको इसमें रखने हैं और इसका टेम्परेचर 15 डिग्री माइनस से 23 डिग्री सेल्सियस इसका रहता है। बाकी आप इसको अपनी ज़रूरत के हिसाब से, आपको ठंडियों में अगर फ्रीज़र की ज़रूरत नहीं है तो उसको आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। जब भी आप रखें सामान इसके अंदर, एक सामान से दूसरे सामान के अंदर थोड़ी सी जगह होनी चाहिए जिससे एयर सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से हो सके। पनीर, बटर, चीज़ या फ्रोज़न की जो भी चीज़ें उसको आपको इसके अंदर रखना है। अगर आप as a fridge freezer use कर रहे हैं, अगर आप फ्रिज यूज़ कर रहे हैं तो जो चीज़ें आप नीचे रखते वही चीज़ें आपको आपको अंदर रखना होता है। प्लस दो इस पर आपके ब्रैकेट्स दिए होते हैं। इसके साथ ही हमारा नीचे वाला कंपार्टमेंट है। ऊपर का टेम्परेचर तो फिक्स होता है, बट जो हमारा नीचे वाला कंपार्टमेंट होता है इसका टेम्परेचर वो है वो सब वेरिएबल टेम्परेचर होता है। उसमें जैसे ये आपका वेजिटेबल बॉक्स है, इसमें फ्रूट्स या वेजिटेबल आपको रखने हैं तो इंश्योर थोड़ा साइड में करके। बाकी ये दोनों जो सेल्फ होते हैं इसमें आपको कुकिंग आइटम रखने हैं और ये वाले जो ऊपर वाली सेल्फ है इस पर आपको डेयरी प्रोडक्ट रखने हैं। क्योंकि ये जो हमारे रोज़मर्रा के दिनचर्या की चीज़ें होती हैं वो सब डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर की होती हैं। तो फ्रूट्स के लिए जो 10 से 12 डिग्री, कुकिंग आइटम के लिए आपको 4 से 6 डिग्री रहता है और जो बाकी डेयरी प्रोडक्ट है उसको 2 से 3 डिग्री टेम्परेचर। बाकी आपका यहाँ पे आलू हो गया, प्याज हो गया, ये सब एकदम नीचे जो है आपके रूम टेम्परेचर के लिए इसके नीचे आप रख सकते हो स्टोरेज के तौर पे। बाकी इसको ऐसा कुछ अगर ऊपर ये सब चीज़ की ज़रूरत नहीं, लेकिन आप यहाँ पे प्याज या टमाटर, प्याज या आलू इसके अंदर आप स्टोर कर सकते हो। बाकी ये डोर तो अभी हम लोगों ने बंद कर दिया। अभी इसके बाद हम लोग इसके control panel को कैसे यूज़ कर सकते हैं। एक साइड में आपका ये वाला पूरा सेक्शन जो है ये हमारा फ्रीज़र का है, जो ऊपर वाले फ्रोज़न वाले आइटम के लिए। इस साइड आपका refrigerator का है जो नीचे वाले के लिए। यहाँ से आपका माइनस पंद्रह डिग्री से माइनस तेईस डिग्री और यहाँ सेवन डिग्री से वन डिग्री। जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे कूलिंग वैसे बढ़ती चली जाए। ठंडियों में आपके पंद्रह से सत्रह रखना है, मानसून में आपको सोलह इधर तीन इधर रहेगा। और जब भी आपका समर का टाइम आएगा इक्कीस आप इस साइड में कर सकते हो और दो या उसको आपको ट्वेंटी थ्री या वन इधर आप कर सकते हो। ये जब बहुत ज़्यादा गर्मी अपने चरम पे, प्लस इसको हम लोग यहाँ से अभी जो रूम टेम्परेचर है, जो वेदर है उसके हिसाब से हमने फिक्स कर दिया। प्लस आपके यहाँ पार्टी या कुछ ऐसा प्रोग्राम है तो उसके लिए ये बटन को जैसे ही हम लोग प्रेस करके रखेंगे तो एक्टिवेट हो जाए। प्लस ये साइड में फ्रिज के लिए अगर चार घंटे के लिए, तो जैसे कि अभी आप ये देख रहे हो फ्रोज़न वाली बटन है, फ्रीज़र वाली ये बटन है और एक साइड में जैसे जैसे आपका मान लो आपके यहाँ कुछ बर्थडे है, पार्टी है, फंक्शन है और आपको लगता है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कूलिंग रहती है, इस बटन को जैसे हम लोग तीन सेकंड प्रेस कर रखें तो हमारा फ्रोज़न वाला जो सिंबल आप देख रहे हैं वो एक्टिवेट हो गया। मतलब अगले चार घंटे तक जितनी इसकी उत्पादकता है उस हिसाब से ये अंदर फ्रोज़न वाले आइटम को ज़्यादा से ज़्यादा ये कूलिंग करेगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी ठंडा होगा। प्लस उसके बाद सेम क्या है कि आपको कभी ऐसा लगता है कि हमारा पार्टी में कोल्ड ड्रिंक या लिक्विड आइटम ज़्यादा है, तो इसी बटन को फिर हम तीन सेकंड प्रेस करेंगे तो आपका लिक्विड भी एक्टिवेट हो जाए। ये भी अगले चार घंटे के अंदर नीचे के साइड में सबसे ज़्यादा कूलिंग करेगा। बट अगर आपको ये डीएक्टिवेट करना है और इसको भी करना है तो ये दोनों तो अभी एक्टिवेट हो गए हैं, बट अगर बंद भी करना है तो इसको हम तीन सेकंड ऐसा प्रेस करेंगे तो ये आपका ऊपर का बंद हो जाएगा, सेम हमारा ये नीचे का बंद हो जाएगा। ये आपका बाकी अभी लास्ट जो बचा आपका वो कन्वर्टेबल। कभी आपको लगता है कि ठंडियों के टाइम में ऊपर आपको आइस की ज़रूरत नहीं है, फ्रोज़न की ज़रूरत नहीं है, आपको जैसा ही नीचे का है वैसा ही ऊपर का करके रखना है फ्रिज का। तो ये बटन को जैसे हम लोग तीन सेकेंड इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये आपका कन्वर्ट हो गया। इसका मतलब ये है कि ये वाली जो लाइट्स आपकी जल रही थी वो अभी बंद हो गई, अभी सिर्फ एक लाइट जल रही है वो पाँच मिनट का। तो इसका मतलब जो है ऊपर वाला जो सेक्शन है वो पूरा जैसे नीचे का सेक्शन वैसा सेम सेक्शन वो भी बन गया है, फ्रिज सेम टू सेम पूरा फ्रिज ही बन गया है। अभी आपका फ्रीज़र नहीं, अगर इसको बंद करना है तो कुछ टाइम अगर हम लोग प्रेस करेंगे तो आपका ये ऑफ हो जाएगा और आपका ये अभी नॉर्मल जो टेम्परेचर है उस पर अभी आपका ये आ चुका है, जो हमारा वेदर है अभी का वेदर है उसके हिसाब। अगर उसमें भी आपको कुछ संशोधन करना है तो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं जो आपको रखना है। और इसको रख के भी अगर आप वो कर देते हैं तो ये टोटल जो है अपने हिसाब से भी टेम्परेचर ये एडजस्ट करता रहे। बट आपको अगर रिक्वायरमेंट ज़्यादा की या कम की है तो आप अपने हिसाब से इसको मैनिपुलेट करके आप ये फिक्स कर सकते हो। यहाँ आपका जो है जो जो आप देख रहे हो ये हमारा फ्रिज का है, जो नीचे का सेक्शन है सेवन से लेके वन तक, मतलब सेवन जो हो गया, फिर फाइव डिग्री हो गया, फिर आपका three degree, two degree, one. और इस वाले में आप देखोगे तो माइनस पंद्रह, माइनस सत्रह, माइनस उन्नीस, माइनस इक्कीस, तो ये इसका टेम्परेचर ऐसा बढ़ता जाता है। तो जो आपका वेदर है उसके हिसाब से आपको रखना है। और जो भी चीज़ों को जब भी आप रखो इसके फ्रिज के अंदर, फर्स्ट आपको अगर कुछ आपका गर्म आइटम है तो उसको पहले आपको ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही फ्रिज के अंदर रखना है, क्योंकि जितना कम आप डोर ओपन करोगे उतनी अच्छी कूलिंग इसके अंदर मेंटेन होती रहेगी। और ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कोशिश करें इसका डोर जो है आपको कम से कम ही टाइम आप इस डोर को ओपन करो, जो कि बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अंदर का लो टेम्परेचर आपका बाहर आता है, जो आप फील करते हो उसके अंदर हीट फील करते हो, और हमारा जो कंप्रेसर है उतना ही टाइम चलेगा और उतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा।
और जैसे कि आप देख रहे हो कि अभी इसके अंदर जो है हमने सारी जो चीज़ें थी वो एक एक करके हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। और अभी जो बाकी चीज़ें हैं वो भी हम आपको बता दें। जहाँ पे आपको फ्रिज को रखना है थोड़ा सा साइड साइड पे आपकी जगह होनी चाहिए जिससे इसके अंदर की हीट जो है वो ट्रांसफ़र हो सके। कभी फ्रिज को आपको चिपका के नहीं रखना है, फ्रिज के ऊपर भी कुछ नहीं रखना। और इसमें आपको फिर भी डिफ्रॉस्टिंग ये सब करने की ज़रूरत नहीं। थोड़ा सा refrigerator जो है आपका पीछे के साइड थोड़ा टिल्ट रहेगा कि जो अंदर का डिफ्रॉस्टिंग का पानी है वो आपका सामने ना आए, तो इसके लिए आपको इस चीज़ को भी करके रखना है। और रखने के साथ साथ ये सारी चीज़ें भी आपकी ग्लास भी इसके सारे रिमूवल हैं, आप बाहर निकाल के इसको आप अच्छी तरह से साफ़ करके फिर से उसमें आप उसको फिक्स कर सकते हैं। ये जो आपका refrigerator है टोटल जो है आपका सेंसर बेस्ड है और डोर आपको जल्दी इसलिए बंद करना है कि चूँकि इस पर फाइव टाइप के सेंसर यूज़ हैं। आपका फ्रीजर सेंसर है, refrigerator सेंसर है, रूम टेम्परेचर सेंसर है, कन्वर्टेबल सेंसर है। तो ये चारे सारी चीज़ों को सेंस करता है, उसके हिसाब से इसका कंप्रेसर का जो आरपीएम है वो वेरी होता है। फिक्स पहले क्या था कि जो आपका कंप्रेसर था वो आपका नॉर्मली एक पर्टिकुलर स्पीड पे चलता था जिससे आपका बंद होता था तो आपको मालूम चलता था फ्रिज। लेकिन ये फ्रिज में जो आपका इन्वर्टर कंप्रेसर यूज़ है, जो पल्सेटिंग वोल्टेज से ऑपरेट होता है, उसका जो स्पीड है वो वेरी होता है। आपका 400 से लेके 4000 आरपीएम तक वो चलता है। बट उसमें आपको यही देखना है कि आप जितना टाइम डोर ओपन करोगे उतना ज़्यादा अंदर की जो लो टेम्परेचर की एयर है बाहर फ्लो करेगी और आप जो फील करोगे हीट फील करोगे, तो उससे आपको।
अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए।